Students, ELLIPSE LECTURE 2, vertical ELLIPSE, parabola, वो मतलब जो हॉरिजॉन्टल पैराबोला होता है और वर्टिकल पैराबोला होता है, पैराबोला ओपनिंग राइटवर्ड्स और parabola opening opening upwards, horizontal ELLIPSE, ये चीज़ें हमने कर रखी हैं मेरे यूट्यूब चैनल पे, पहले से इनकी वीडियोस बनी हुई हैं, इन पर प्रैक्टिस क्वेश्चन इंशाल्लाह कुछ दिनों में करेंगे। अभी वर्टिकल ELLIPSE पढ़ रहे हैं। अच्छा, एक और बात है कि काफ़ी कैंडिडेट्स NUST entrance test aspirants जो इस टॉपिक को लेके यानी कि कोनिक सेक्शन को लेके बहुत परेशान है, पता नहीं क्यों, क्योंकि इसके इसके डायग्राम <clears throat> इसके जो इक्वेशंस बने हैं वगैरह हैं या इसकी डिफिकल्ट कंडीशंस शायद उनकी वजह से different properties whatever, but you know what यार, मतलब आप ना इस टॉपिक को ग्राफिकल, अगर इन टॉपिक्स की आपको ग्राफिकल अंडरस्टैंडिंग है तो मैं गारंटी देता हूँ ये टॉपिक आपका कहीं नहीं है। मतलब हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस जो कोनिक सेक्शन के आएँगे आपके NED में NUST entrance test में या किसी और NED में, किसी और एंट्रेंस टेस्ट में, तो इंशाल्लाह आपसे वो मिस नहीं होंगे। देखिए मुझे भी अभी मतलब डायरेक्ट नहीं पता कि इसके कौन कौन से पॉइंट्स बनने वाले हैं, मतलब रटा नहीं लगा हुआ, सिर्फ मैं मुझे इक्वेशन पता है, मैं इक्वेशन लिखूंगा, उसके बाद चीज़ें खुद ब खुद बनना शुरू हो जाएंगी, देख लेना। सबसे पहले ये वर्टिकल ELLIPSE है, तो इसका जो मेजर एक्सिस है, इसका जो मेजर एक्सिस है वो अलॉन्ग वाई एक्सिस होने वाला है, ठीक है। Major axis along Y axis होने वाला है, तो इसकी इक्वेशन अगेन मैं बनाना चाहूँ, sorry, y square over a square plus x square over b square is equals to 1. This is the equation of vertical ELLIPSE yeah, whose center is at origin. इसका जो सेंटर है ना, यहाँ पे सी, ये वाला पॉइंट, पॉइंट नंबर वन अगर लिख लूँ, इसको मैं पॉइंट वन को बाहर लिख लेता हूँ, और ये सेंटर है पॉइंट वन सेंटर, तो ये जो है ना ज़ीरो कमा ज़ीरो पे है। ये कैसे गैस करते हैं सब बताता हूँ। <clears throat> X square y square over a square, और इसमें एक कंडीशन डाल देते हैं कि ए ग्रेटर देन बी है, जो इंडिकेट करेगा कि जिसका डिनोमिनेटर बड़ा है, ए ग्रेटर देन बी मतलब a is the denominator of y square, a square is the denominator of y square, so we can justify here कि जो डिनोमिनेटर है वो अगर y, y axis का बड़ा है, सॉरी वाई स्क्वायर के नीचे वाला बड़ा है, तो अगर हम डायरेक्टली ये कह सकते हैं कि मेजर एक्सिस जो है वो अलॉन्ग वाई एक्सिस है और ये वर्टिकल ELLIPSE है, ठीक है। ये कंडीशन डाल दी, अब खुद ब खुद पॉइंट्स बन रहे हैं। यहाँ पे जीरो बाई जीरो इसका सेंटर है, ये कैसे बनाए एक्चुअली इस इक्वेशन, एक्चुअली <clears throat> ये अगर जीरो बाई जीरो ना होता, कोई और ELLIPSE होता जिसका सेंटर एट एच कामा के होता लेट से, तो उसकी इक्वेशन होती general y minus k whole square divided by a square plus y sorry x square x minus h x minus h whole square divided by b square is equals to one, इसकी ये इक्वेशन होती है। और यहाँ से हम ये कहते हैं कि y minus k is equals to zero and y is equals to k, centre क्या, सेंटर का वाई कंपोनेंट के है और एक्स माइनस एच यहाँ से x minus h is equals to zero, x is equals to h, मतलब इसका सेंटर जो है, इसके सेंटर का जो एक्स कंपोनेंट है वो एच के बराबर है, तो इसका सेंटर कहाँ पे हो जाता है, एच कामा के पे इन जनरल निकला है। बट क्योंकि ये ओरिजिन पे है तो यहाँ पे एच कामा के की वैल्यू जो है ना एक्चुअल वो ज़ीरो हो जाती है।
तो खुद सोचें कि अगर मैं यहाँ के की जगह ज़ीरो पुट कर देता हूँ तो सिंपल एक्स बचेगा और वाई बचेगा और इक्वेशन क्या बन जाएगी, x square sorry y square divided by a square plus y x square over b square equals one equation बन जाएगी, राइट। और राइट, तो इसका जो सेंटर हम लिख लें यहाँ पे, इसका जो सेंटर है वो जीरो कमा जीरो के ऊपर लाई कर रहा है। दूसरी बात, अगर मेजर एक्सिस ये है, थोड़ी सॉरी थोड़ा ELLIPSE अगर टेढ़ा बना हुआ है तो इसको मैं ब्रेक कर सकता हूँ, चलो अब सही है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, दो पॉइंट्स है मेरे पास, ये वर्टेक्स वन है, सॉरी वर्टेक्स टू है लेट से, और ये वर्टेक्स, वर्टेक्स वन है, ठीक है। तो इनके पॉइंट्स क्या होंगे हमें पता है। अच्छा ये भी है कि जो मेजर एक्सिस की जो टोटल लेंथ है, लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस, ठीक है, length of major axis of an ellipse वो होती है टू ए के बराबर, ठीक है, मेरे ग्रेटर देन बी। तो ये टोटल अगरचे टू है, यहाँ से लेके ये मेजर एक्सिस है ना, ये अगरचे टोटल टू है तो इसको हाफ कर दें क्योंकि इसका हाफ ऊपर है हाफ नीचे है। इसका अगर हाफ कर दें मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक का, यहाँ से लेके यहाँ तक का, ये इसका ए बनता है, ये भी इसका ए बनता है, ठीक है। क्योंकि ये नीचे है, वाई एक्सिस नीचे जो है नेगेटिव होती है, तो इसका देखें ये वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस पे एक्स कंपोनेंट जीरो होता है, तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट जीरो लिख सकता हूँ। और क्योंकि ए यूनिट्स नीचे आए हैं इस पॉइंट तक, तो हम इसको ए मार्क कर सकते हैं। ए नीचे वाली वाई एक्सिस पे नेगेटिव होता है, सॉरी हाँ वाई कंपोनेंट नीचे एक्स एक्सिस से नीचे नेगेटिव होता है, तो इसको हम लिख सकते हैं कि this is, this point is going to be zero comma minus a और this point is going to be zero. ये भी अगेन वाई एक्सिस के ऊपर है, ठीक है, वाई एक्सिस के ऊपर है, तो वाई एक्सिस के ऊपर तो एक्स की वैल्यू जीरो होती है, इसलिए मैंने यहाँ पे एक्स की वैल्यू जीरो डाल दी है। और ये क्योंकि distance vertical distance a unit से या ये पॉइंट ए यूनिट्स ओरिजिन से दूर है, तो मैं इस पॉइंट को, इस पॉइंट का जो ऑर्डिनेट है यानी कि वाई कंपोनेंट है वो ए, मतलब कह सकता हूँ कि ये ए है। और ये मैंने पॉजिटिव क्यों डाला, क्योंकि एक्स एक्सिस के ऊपर वाई की वैल्यू पॉजिटिव होती है, ठीक है जी। ये हमारे वर्टाइसेस निकल आए कि वर्टाइसेस यहाँ पे क्या हो गए, जीरो कमा प्लस माइनस ए, या अगर इनको अलग अलग लिखें कि वर्टेक्स वन जो है हमारा जीरो कमा ए और वर्टेक्स टू जो है that is going to be zero comma minus a, vertex हो गया। उसके बाद uh, यहाँ पे इसको मैं अगर मिटा दूँ, यहाँ पे फोकस वन होता है, एफ वन में कह दूँ, ओहो ये क्या हो रहा है, अगर मैं एफ वन कह दूँ यहाँ पे ये फोकस वन, तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होने चाहिए, और यहाँ पे लेट्स से, एफ टू यहाँ पे ये एफ टू, तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या चाहिए, क्या होने चाहिए? हमें पता है फोकस जो होता है वो सी यूनिट्स अवे होता है सेंटर से, तो ये वाला डिस्टेंस अगर हम सी मान लें, ये वाला डिस्टेंस अगर सी है तो अगेन ये पॉइंट वर्टिकल सॉरी यानी कि वाई एक्सिस पे आ रही है, तो अगेन इसका जो ए कंपोनेंट है, सॉरी एक्स कंपोनेंट है वो जीरो होगा, और वाई कंपोनेंट क्योंकि हम सी यूनिट्स ऊपर गए हैं एक्स एक्सिस से, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि ये वाला पॉइंट सी है। Same for here, C units जैसे हम डाउन आएंगे, वर्टिकल डाउनवर्ड आएंगे, और, और हमें पता है कि एक्स एक्सिस से नीचे वाई का वैल्यू जो है वो नेगेटिव होता है, तो इस पॉइंट को, ये पॉइंट अगेन वाई एक्सिस पे और वाई एक्सिस पे एक्स कंपोनेंट जीरो होता है, तो मैंने यहाँ पे जीरो डाल दिया हुआ है, और ये पॉइंट हो जाएगा माइनस सी। माइनस सी क्यों? क्योंकि वाई का वैल्यू एक्स एक्सिस से नीचे नेगेटिव होता है। तो मैं कह सकता हूँ कि फोकल पॉइंट्स इसके क्या हो गए, zero comma plus minus C. अलग अलग लिख दूँ तो कि F one is equals to zero comma C and F two is equals to zero comma minus C. Literally मुझे ये चीज़ें पढ़ते हुए काफ़ी टाइम हुआ है और मैंने मतलब इसको देखा भी नहीं है और डायरेक्ट मैं, अ, समझाने के लिए आ गया हूँ और सारी चीज़ें हो रही हैं क्योंकि मेरी अल्हम्दुलिल्लाह ग्राफिकल अंडरस्टैंडिंग इस, इसके ऊपर सही है। नेक्स्ट is के अच्छा latus rectum, length of latus rectum of ELLIPSE सबको पता है, अगर नहीं पता तो खैर है। लेटस रेक्टम क्या है? एक्चुअली एक लाइन सेगमेंट है जो कि फोकस में से पास, पास करता है और एक्सिस ऑफ ELLIPSE पे, सॉरी एक्सिस ऑफ कोनिक के ऊपर परपेंडिकुलर भी होता है। ये यहाँ पे देखिए परपेंडिकुलर एक्सिस पे। अब एक्सिस क्या है? एक्सिस वो होती है लाइन जिस पे कोनिक का फोकस लाई कर रहा हो। ओ my God, ठीक है। तो ये यहाँ पे अगरचे यहाँ पे फोकस टू था तो ये दूसरा लेटस रेक्टम है, ठीक है। अब ये जो लेटस रेक्टम है इसकी जो लेंथ होती है वो two B square over A होती है। Length of latus rectum of any ELLIPSE where a greater than b is two B square. Length, length of, लिख देता हूँ, length L R, length of latus rectum वो क्या है जी, two B square over A होती है। ये दोनों लेटस रेक्टम, मतलब एक लेटस रेक्टम होता है तो लेटस रेक्टम कहते हैं, प्लूरल इसका लेटरा रेक्टा है, तो ELLIPSE के लिए जब बात करेंगे तो लेटरा रेक्टा करेंगे। तो length of latus rectum of ELLIPSE is two B square over A, ठीक है। अब चलो ये भी क्लियर होगा। और लेटस रेक्टम में आप देखेंगे कि, कि क्योंकि इसकी जो टोटल लेंथ है वो two B square over A है, यहाँ पे ये और ये दोनों बराबर हैं, तो end points of latus rectum का अगर मैं पूछूं तो बता सकते हैं ना, आराम से बता सकते हैं इंशाल्लाह। देखना, क्योंकि ये दोनों बराबर हैं, टोटल इसकी लेंथ जो है two B square over A है, और आधा आधा कर दें इसको, दो हिस्सों में तकसीम अगर कर दें तो वो इसकी लेंथ क्या हो जाएगी, बी स्क्वायर ओवर ए और बी स्क्वायर ओवर ए। इसका आधा हिस्सा ये वाला बी स्क्वायर ओवर ए हो जाएगा और आधा हिस्सा इधर हो जाएगा बी स्क्वायर ओवर ए, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक ये भी हो जाएगा बी स्क्वायर ओवर ए। अब मैं यहाँ पे अगर आपको पॉइंट याद हो ये, तो ये वाला पॉइंट एफ टू हमने लिखा था जीरो कमा माइनस सी। अब मैं बिल्कुल हॉरिजॉन्टली मूव कर रहा हूँ राइट वर्ड को, या आप देख लें कि मैं फोर्थ क्वाड्रेंट में आ चुका हूँ। फोर्थ क्वाड्रेंट में वाई का वैल्यू नेगेटिव होता है और एक्स का वैल्यू पॉजिटिव होता है।
और यहाँ से मैं हॉरिजॉन्टली मूव कर रहा हूँ, इसका मतलब हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर वर्टिकल कंपोनेंट कांस्टेंट रहता है। यहाँ पे माइनस सी था वर्टिकल कंपोनेंट, तो अगेन हॉरिजॉन्टल लाइन पे वो अगेन यहाँ तक भी, मतलब हॉरिजॉन्टल लाइन पे वाई की वैल्यू कांस्टेंट होती है, तो यहाँ तक भी उसकी वैल्यू माइनस सी ही रहने वाली है। और इसका एक्स कंपोनेंट क्या होगा, एक्स कंपोनेंट क्या है, यहाँ तक जीरो था, अब, अब जो है आपने हॉरिजॉन्टल मूव किया है, कितना मूव किया है आपने, बी स्क्वायर ओवर ए जितना मूव किया है, ठीक है, बी स्क्वायर ओवर ए। तो ये वाला पॉइंट हमने मार्क कर दिया कि यहाँ पे ये end point of latus rectum, नीचे वाला जो लेटस रेक्टम उसका एक एंड पॉइंट क्या बन गया है, B square over A comma C, comma minus C sorry. और ये वाला एंड पॉइंट बताओ, अब वाई एक्स, वाई एक्सिस के लेफ्ट में आए तो वाई एक्सिस के लेफ्ट में यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों नेगेटिव होते हैं। यहाँ पे अगेन सी पॉइंट था, वाई कंपोनेंट सी था, लेफ्ट में आ रहे हैं, लेफ्ट में जैसे आ रहे हैं ऐसे, और हॉरिजॉन्टली मूव कर रहे हैं, तो हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर तो कांस्टेंट होता है वाई का कंपोनेंट। तो इस वाले पॉइंट के लिए अगेन मैं कह सकता हूँ यहाँ पे भी माइनस सी था, यहाँ पे माइनस सी है, पूरे हॉरिजॉन्टल लाइन पे भी सी की वैल्यू मतलब वाई कंपोनेंट कांस्टेंट रहेगा वो, और वो क्या है, वो माइनस सी है। और इसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बनेगा, यहाँ से देखिए, देखिए यहाँ पर जीरो था हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, अब हॉरिजॉन्टल आपने मूव किया, कितना मूव किया, बी स्क्वायर ओवर ए जितना। अब ये क्योंकि लेफ्ट में है, वाई एक्सिस के लेफ्ट में, और वाई, वाई एक्सिस के लेफ्ट में जो एक्स कंपोनेंट था वो नेगेटिव होता है, तो इसको हम लिख लेंगे minus of B square over A. अगर ये वाला एंड पॉइंट सोचें तो ये भी यहाँ पे सी था वाई कंपोनेंट, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक हमने मान लिया था कि ये सी है, तो वाई कंपोनेंट यहाँ तक सी था। अब हॉरिजॉन्टल मूव कर रहे हैं, वर्टिकल कंपोनेंट रहेगा कांस्टेंट, जो सी था वो सी रहा, ठीक है। अगर याद हो ये पॉइंट तो ये हमने ये लिखा था जीरो कामा सी, यहाँ जीरो कामा सी है। तो अब हॉरिजॉन्टल मूव कर रहे हैं, मतलब वर्टिकल कंपोनेंट कांस्टेंट सी ही मैंने रखा, और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कितना होना चाहिए, क्योंकि इसकी टोटल जो लेंथ है वो two B square over A है, बी स्क्वायर ओवर ए ये, बी स्क्वायर ओवर ए ये, और बी स्क्वायर ओवर ए यहाँ से लेके यहाँ तक। तो मैं इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लिख सकता हूँ कि यानी इधर से लेके इधर तक इसने कितना मूव किया, बी स्क्वायर ओवर ए जितना मूव किया। और यहाँ भी अब देखें तो minus of B square over A, क्योंकि यहाँ लेफ्ट में हम आए, left of Y axis X का कंपोनेंट जो होता है वो नेगेटिव होता है, माइनस कितना मूव किया हमने horizontally, minus of B square over, sorry B square over A, क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में या वाई एक्सिस के लेफ्ट में आए तो एक्स, एक्स कंपोनेंट जो होता है नेगेटिव होता है, minus of B square over A हो जाएगा। और जो वर्टिकल कंपोनेंट है वो तो यहाँ भी सी था, यहाँ भी सी था, तो यहाँ भी वो सी होना चाहिए। क्योंकि हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर मैं बार बार बता रहा हूँ, देखो हर चीज़ मैंने कैसे रखी हुई है और ड्रॉ करके बिल्कुल विजुअलाइज करके कंसेप्ट क्लियर हो रहा है, I think so. आप कमेंट करके बताएं बेशक। और यहाँ पे इसका हॉरिजॉन्टल जो वर्टिकल कंपोनेंट होगा वो हो जाएगा प्लस का सी। तो end points of latus rectum की अगर मैं बात करूँगा, end points of L R, तो कंबाइनली अगर मैं लिखूँ plus minus B square over A और प्लस माइनस सी, ये हो गया। लेकिन अलग अलग करके लिखें कि, कि एक थे, मतलब नीचे वाले लेटस रेक्टम के अगर लिखूँ मैं कि एंड पॉइंट्स ई वन में लिखता हूँ, सॉरी ई टू लिखता हूँ नीचे के लिए, क्योंकि ये सेकंड लेटस रेक्टम है, क्योंकि मैंने एफ टू यहाँ पे पॉइंट लिखा थी, सॉरी ये क्या हो रहा है, ये वाला पॉइंट एफ टू लिखा था, तभी मैं इसको ई टू यानी कि एंड पॉइंट्स मतलब नीचे वाला जो लेटस रेक्टम वो सेकंड है ऐसा मान लो। लेकिन मकसद क्या है मेरे बताने का, मेरे पॉइंट्स लिखने का, वो आपको पता है, ठीक है। तो नीचे वाले लेटस रेक्टम के एंड पॉइंट्स क्या थे, वो थे, अ, उसके ऊपर जो है वर्टिकल कंपोनेंट कांस्टेंट था, हॉरिजॉन्टल मूव करता था वो plus minus B square over A comma minus C, और ई वन जो है ऊपर वाले लेटस रेक्टम के जो एंड पॉइंट्स हैं वो हैं हमारे पास Plus minus b square over a comma plus का सी, ठीक है। और इनको भी अलग अलग अगर लिख लें तो ये एक है b square over a comma minus c और दूसरा है minus b square over a comma c, same for here minus of b square over a comma c, ये माइनस सी है, और दूसरा इसका प्लस का b square over a up comma c, ये चार एंड पॉइंट्स इसके हो गए। I hope so कि यहाँ तक बिल्कुल क्लियर है। चलो मैं आगे नहीं उठाता, नीचे से मिटा देता हूँ और combinedly end points of latus rectum मैंने लिख लिए। कितने पॉइंट्स बन गए अब और बनेंगे, और बिल्कुल विजुअलाइज करके बना बना पा रहे हैं हम, ठीक है। कचरा अब मैं मिटा दूँ, शायद और भी काम आ जाए, लेकिन देखते हैं। चलो जी, अब अब डायरेक्ट्रिक्स, डायरेक्ट्रिक्स की बात करते हैं। डायरेक्ट्रिक्स क्या होता है इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, मतलब जो कोनिक सेक्शन से रिलेटेड डेफिनेशन बनती है नेक्स्ट वीडियो में वो बनाऊंगा होपफुली। लेकिन ये डायरेक्ट्रिक्स अगर मैं इसको मान लेता हूँ, ये वाला लाइन शायद आपने अकेडमी वगैरह में पढ़ा हो, बुक से पढ़ा हो और फिर आके मेरे यूट्यूब चैनल से पढ़ रहे हो तो आपको पता होगा कि डायरेक्ट्रिक्स क्या है। तो खैर अगर नहीं भी पता तो एनालिटिकल ज्योमेट्री, स्ट्रेट लाइन वगैरह चैप्टर्स पढ़ाए पढ़ाए हुए मैंने भी अपने यूट्यूब चैनल पे। तो अगर ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, अगरचे ये हॉरिजॉन्टल लाइन है और ये सेंटर से ए अपान में ई जितना दूर है, मतलब ऐसी लाइन है, ये वाली ऐसी लाइन है, equation of equation of horizontal line at distance a over e units away from the origin, away down the x axis. तो उसकी देखें ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो हॉरिजॉन्टल लाइन है इसका मतलब हॉरिजॉन्टल वैल्यू चेंज होता जा रहा है, इधर बढ़ता जा रहा है, इधर कम होता जा रहा है। तो क्योंकि हॉरिजॉन्टल लाइन है और हॉरिजॉन्टल वैल्यू चेंज कर रहे हैं, वेरी कर रहे हैं, तो हम हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स में इसकी इक्वेशन नहीं बनाएंगे क्योंकि वो कांस्टेंट तो आ ही नहीं रहे। इसमें एक चीज़ कांस्टेंट है, इसका वाई कंपोनेंट राइज कर ही नहीं रहा, तो हम इसकी वाई के टर्म्स में इक्वेशन बना सकते हैं, ठीक है। हॉरिजॉन्टल लाइन की इक्वेशन जो है वो वाई के कंपोनेंट्स में बनती है और वर्टिकल लाइंस की इक्वेशन हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स में बनती है, यानी कि एक्स इक्वल समथिंग में बनती है। और ये हॉरिजॉन्टल लाइन है तो इसकी इक्वेशन जो है, इसकी इक्वेशन जो है वाई इक्वल समथिंग वाली बनने वाली है, बनने वाली है। क्योंकि ये ओरिजिन से एक्स एक्सिस से नीचे है, डाउनवर्ड है, और ये at a a over e unit से है, तो मैं इसकी इक्वेशन मार्क कर सकता हूँ कि इसकी इक्वेशन जो है वो ए ओवर ई है, y equal a over e but minus में, क्योंकि ये अगेन एक्स एक्सिस से नीचे है। या फिर इसको लिख सकते हैं y plus a over e is equal to zero is the equation of ये वाला डायरेक्ट्रिक्स। ऊपर वाले डायरेक्ट्रिक्स की अगर इक्वेशन बनाएं तो ये भी a over a e units, sorry a over e units दूर है ओरिजिन से, ठीक है। ये जो डिस्टेंस है वो ए ओवर ई डिस्टेंस है और ये ओवर the x axis है, वो एक्स एक्सिस के ऊपर है, above the x axis sorry. तो ये भी हॉरिजॉन्टल लाइन है, इसकी भी इक्वेशन वाई के टर्म्स में बनानी है क्योंकि ये ए बाई ए यूनिट्स दूर है। Equation of horizontal line at distance a units away from the origin above the x axis at distance a by e units is Y is equals to A over E, समझ आ रही है? या फिर अगर ए ओवर ई नहीं समझ रहे तो ये देख लें, आपने ये पढ़ा होगा, ये हमारे पास इक्वेशन है, अगर ये एट ए यूनिट्स मतलब ओरिजिन से ए यूनिट्स दूर है और right of the right of the Y axis है तो और ये वर्टिकल लाइन है तो मैं इसकी एक्स के टर्म्स में इक्वेशन बनाऊंगा एक्स इक्वल्स टू ए। क्यों? क्योंकि ये वर्टिकल लाइन है, वाई की वैल्यू चेंज हो रहा है तो मैं वाई की टर्म्स में इसकी इक्वेशन नहीं लिख सकता। हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स का जो है कांस्टेंट है तो कांस्टेंट में चीज़ लिख सकता हूँ, वो क्या है एक्स इक्वल्स टू ए। भाई ये इसका एक्स कंपोनेंट जो है हमेशा ए ही रहना है। इसी तरह अगर मैं हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ जो कि बी यूनिट्स अवे हो ओरिजिन से और above the, above the X axis हो, तो उसकी इक्वेशन जो है एक्स के टर्म सॉरी वाई के टर्म्स में बनेगी क्योंकि वाई कंपोनेंट यहाँ पे कांस्टेंट है, y is equal to B अगर ये बी यूनिट्स अवे। क्लियर? ये मैंने एनालिटिकल ज्योमेट्री वाले आ, मतलब जो स्ट्रेट लाइन वगैरह के लेक्चर्स हैं उसमें भी बताया हुआ है और आपने भी बुक्स वगैरह से पढ़ा होगा, लेकिन मैंने भी यहाँ पे भी क्लियर कर दिया है, ठीक है। तो जी आ, यहाँ पे end point equation of directrix भी हो गई। इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स यहाँ पे क्या है, इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स डायरेक्ट्राइसिस क्योंकि दो हैं, y is equals to plus minus a plus minus a over e। अच्छा मैं अगर पूछूं कि दो डायरेक्ट्रिसेस के दरमियान डिस्टेंस कितना है, ये ओवर ए ओवर ई है, ये भी ए ओवर ई है, तो डिस्टेंस बिटवीन टू डायरेक्ट्राइसेस में लिख सकता हूँ। Distance between two directrices is equals to two A over E. और ELLIPSE के लिए जो हमारे पास एक इक्वेशन होती है काम की, बड़े काम की है, याद रख लो कि वो होती है A square minus B square, यानी कि C square is equals to A square minus B square, या फिर आप कह सकते हैं C is equals to plus minus under root A square minus B square, ये ELLIPSE के लिए। और जो इक्वेशन हाइपरबोला के लिए आगे हाइपरबोला के लिए इंशाल्लाह पढ़ेंगे वो होती है C square is equals to A square plus B square, या C is equals to plus minus A O A square plus B square. Hyperbola के लिए आगे जाके पढ़ेंगे, लेकिन ये यहाँ पे इक्वेशन काम की थी जो मैंने अभी ऊपर लिख ली, ये ELLIPSE में होती है, काम आती है कैलकुलेशंस में। और क्या है, eccentricity of ellipse is always less than one, ये भी याद रख लो। और eccentricity is equals to C over A के बराबर होती है, C is equals to A, यहाँ से आप ये भी आपको काम आ सकता है कि C is equals to A E। इसीलिए ये फोकस के जो पॉइंट्स होते हैं, हमने दो फोकस बनाए थे, जीरो कामा यहाँ पे माइनस प्लस माइनस सी बनाए थे, तो सी की वैल्यू ये वाली वैल्यू यहाँ पे आ सकती है। और कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे के ये ये कहाँ से हो रहा है कि फोकस के पॉइंट्स ये कैसे हो गए, plus minus A over E, so plus minus A E, this is also equal to C, तभी हम लिख पा रहे होते हैं वहाँ पे भी, ठीक है। और और ये जो वैल्यू है ना सी की, ये आप यहाँ पे भी मतलब सी की जो ये वैल्यू है C equals to A E, यहाँ पे यूज़ करके इसमें से कुछ बना सकते हैं, देख लें। C square is equal to A square minus B square, put C is equal to A square, so put C is equal to A E, ये इधर पुट कर दें तो ये A square E square is equal to A square minus B square हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से B square is equal to A square minus A square E square हो सकता है, हो जाएगा। यहाँ से अगर मैं कहूँ कि B square is equal to E square common ले लूँ, E square is equal to सॉरी यहाँ पे मैं ए स्क्वायर कॉमन लेना चाह रहा हूँ, वन माइनस ई स्क्वायर, ये भी इक्वेशंस काम आ जाती हैं, ठीक है। ऐसा भी कुछ पूछ सकते हैं कि ELLIPSE में बी स्क्वायर किसके बराबर होता है, बी इक्वल किसके बराबर होता है, फिर स्क्वायर रूट चढ़ा देंगे अगर ऐसे ऑप्शन हैं तो ये यहाँ से निकल रहा होता है। और मतलब आप इधर इसमें से कुछ और भी बना सकते हैं, लाइक ए की जगह अगर कोई और वैल्यू पुट करनी हो, like A is equals to C is equals to A ही होता है, तो वहाँ से ए की वैल्यू पुट करके फिर ए सी को वापस ला सकते हैं, सी और ई का कॉम्बिनेशन, मतलब जिसमें आपको चाहिए होंगे सी ई और बी, तो वहाँ पे वो इक्वेशन यूज़ कर ले, खुद बना लें, ठीक है। ये मैंने बना लिया। और क्या है, डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन हो गई, दो डायरेक्ट्रिक्स के दरमियान डिस्टेंस हो गया, length of major axis of ELLIPSE हमने बात कर ली थी पहले पहले, टू ए होती है। माइनर एक्सिस यानी कि ये वाली, इसकी लेंथ क्या है, और ये देखें, ये इनको बोलते हैं कोवर्टाइसिस, माइनर एक्सिस के एंड पॉइंट्स को हम बोलते हैं कोवर्टाइसिस। अगर इसको मैं लिखूँ क्योंकि राइट साइड पे, तो इसको मैं सी वी कोवर्टेक्स वन लिख, लिख लेता हूँ। तो ये अगर बी यूनिट्स अवे है पॉइंट, और यहाँ पे यहाँ से लेके यहाँ तक अगर आए हैं और हॉरिजॉन्टल मूव किया है, और ये है भी एक्स एक्सिस, तो एक्स एक्सिस पे अगर बी यूनिट्स हम पास करें तो, अ, मतलब राइट वर्ड्स को आए वाई एक्सिस के राइट में, तो वो बी बन जाता है, बी यूनिट्स आए, ठीक है। और हॉरिजॉन्टल सॉरी वर्टिकल कंपोनेंट तो यहाँ पे जीरो होने वाला है क्योंकि हम अभी अभी एक्स एक्सिस के ऊपर हैं। यहाँ पे भी सेम, अगर ये बी यूनिट्स है और left of the Y axis आए हैं तो इसको मार्क करेंगे minus of B comma zero. Again ये बी यूनिट है, ये भी बी यूनिट्स है, तो टोटल ये कितना हो गया टू बी। कह सकते हैं कि लेंथ ऑफ माइनर एक्सिस जो है, लेंथ ऑफ माइनर एक्सिस वो टू बी है। और यहाँ से मैं क्या बना सकता हूँ, सोचें सोचें आप भी सोचें। अच्छा, तो यहाँ पे हमने, मैंने यहाँ पे एक लेटस रेक्टम ड्रा किया था, उसकी इक्वेशन नहीं थी लिखी, सॉरी। सो देखिए पॉइंट्स याद आती जा रही हैं और मैं लिखता जा रहा हूँ। ये दो लेटस रेक्टम थे, अगर दोनों की अगर मुझे इक्वेशन लिखनी हो, यार देखो ये है अगेन एक हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये भी हॉरिजॉन्टल लाइन, और ये कितना दूर है ओरिजिन से, यहाँ पे कौन सा पॉइंट था जीरो कामा सी, यहाँ पे जीरो कामा माइनस सी। तो अगर मैं इसकी इक्वेशन बनाऊँ, क्योंकि ये भी एक हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो इसकी वाई के टर्म्स में इक्वेशन बनेगी, क्योंकि वाई का कंपाउंड जो है यहाँ पे कांस्टेंट है, और ये क्योंकि बेलो the x axis है तो इसका, इसका क्या इक्वेशन बनेगी, वाई इक्वल टू माइनस सी। ये latus equation of latus rectum below the x axis जो है उसकी equation y equal to minus c या y plus c equal to zero भी लिख सकते हैं, और सी की वैल्यू ए ही है तो y equal to plus minus a भी इसकी इक्वेशन हो सकती है। समझ आ रही बात? तो ऊपर वाला जो है लेटस रेक्टम उसकी भी इक्वेशन बता दो, क्योंकि ये अगेन हॉरिजॉन्टल लाइन है तो इसकी इक्वेशन वाई के टर्म्स में बनेगी, और ये c units above the x axis है तो इसकी इक्वेशन क्या बनेगी, वाई इक्वल टू सी या y minus y minus c equal to zero, और सी की जगह अगर वैल्यू पुट कर सकते हैं तो y equal to a e, ये भी सही है, चलेगा। लेटस रेक्टम की इक्वेशन, लेटस रेक्टम की length, distance between two, distance between two vertices. अगर ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, देखो ये भी वर्टेक्स है, ये भी वर्टेक्स है, वर्टेक्स वन वर्टेक्स टू, तो डिस्टेंस बिटवीन वर्टाइसेस में कहूँ या फिर लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस कहूँ, सेम ही चीज़ है, तो कंफ्यूज कर सकते हैं ऐसे भी। और डिस्टेंस बिटवीन कोवर्टाइसेस कहूँ या फिर लेंथ ऑफ माइनर एक्सिस बोलूँ, वो भी टू बी, दोनों तरफ पूछ सकता है। और यहाँ पे क्या चीज़ रहती है अभी, मैं सोचूं, अच्छा अगर ये वाला एंड पॉइंट पूछ लेगा अभी तो क्या पता काम आ जाएगा। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि ये कितना होने वाला है, ये भी अगेन वाई एक्सिस के ऊपर है ये वाला पॉइंट, ठीक है। लेट्स इसको मैं डी बोल देता हूँ क्योंकि डायरेक्ट्रिक्स का पॉइंट है, कि अगर क्योंकि ये अगेन वाई एक्सिस के ऊपर है तो एक्स कंपोनेंट तो जीरो होने वाला ही है, और ये कितना दूर था सेंटर से, ए बाई ई जितना, तो ये मैं इसका A by E component, vertical component इसने कितना राइज किया वर्टिकल कंपोनेंट में, ए बाई ई जितना, ए बाई ई जितना डाउन भी आए तो ये वाला पॉइंट क्या हो सकता है मेरा, ये वाला पॉइंट ये मेरा हो सकता है, क्योंकि वाई एक्स एक्स एक्सिस से नीचे है तो मैं एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के ऊपर है तो एक्स कंपोनेंट जीरो, और क्योंकि एक्स एक्सिस से नीचे तो एक्स एक्सिस के नीचे वाई की वैल्यू जो है वो नेगेटिव होती है, तो मैं negative of A by E लिख लूँगा ये वाला पॉइंट। अच्छा, और अच्छा यहाँ पे एक और चीज़ मिस हो गई है, मैंने क्या बताया था कि axis of axis of axis of ELLIPSE या एक्सिस ऑफ कोनिक क्या होती है, वो एक लाइन होती है जहाँ पे कोनिक की स्पेशली कोनिक के जो फोकस फोकाई होते हैं, मतलब फोकस वो लाई कर रहा होता है। तो यहाँ पे इस लाइन के ऊपर फोकस लाई कर रहे थे ये वाले, तो ये इसकी एक्सिस है, एक्सिस ऑफ दिस ELLIPSE, तो ये axis of this ellipse is actual vertical line, यानी कि सॉरी वाई एक्सिस है। और वाई एक्सिस की इक्वेशन क्या होती है, वाई एक्सिस में वाई एक्सिस के ऊपर आप देखें तो वाई की वैल्यू जो है वेरी कर रही है, वो कांस्टेंट तो है नहीं, तो वाई के टर्म्स में इक्वेशन नहीं बनाएंगे, और वर्टिकल लाइन है तो वर्टिकल लाइन की इक्वेशन हम हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट या एक्स कंपोनेंट्स में बना लेते हैं। तो ये वाई एक्सिस है, इसकी इक्वेशन हमने क्या बनाई थी, अगर ए यूनिट्स दूर था तो x is equal to A, ये पास आया पास आया पास आया इधर तक आया, डिस्टेंस ही नहीं रहा, मतलब वाई एक्सिस के ऊपर चढ़ गया तो डिस्टेंस ही नहीं रहा, मतलब ए जो है वो कम होती गई कम होती गई फाइनली जीरो हो गई, तो वाई एक्सिस के ऊपर एक्स कंपोनेंट तो जीरो होता है, लिख सकते हैं। इसी तरह ये इक्वेशन आ गई है, ये इक्वेशन आ गई है, ये वाई एक्सिस की इक्वेशन है, x is equal to zero is the equation of y axis, इसी तरह y is equal to zero is the equation of x axis, और the combined equation of coordinate system आ जाए x y is equal to zero is the combined equation, मतलब ये एक्स वाई दोनों की इक्वेशन। क्यों, देखिए x is equal to zero, यहाँ से अगर निकाले एक्स की वैल्यू पुट करें तो वाई की वैल्यू भी यहाँ पे जीरो ही आ रही है, ठीक है। I hope के जितने पॉइंट्स बनते थे वो मैंने क्लियर कर दिए। अच्छा इनके ना वो भी बनते हैं पैरामीट्रिक इक्वेशंस, वो भी इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में पैरामीट्रिक इक्वेशन की एक ही वीडियो बनाऊंगा जिसमें parametric equation of circle, parametric equation of ellipse, hyperbola, parabola और सब की वन बाय वन इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। अभी तक जितना हमने पढ़ा है शायद उसकी प्रैक्टिस करवाऊँ, but I think next lecture, इस लेक्चर का एंड हो चुका है और नेक्स्ट लेक्चर में हम ऐसे पैराबोला को डिस्कस करेंगे जिसका जो वर्टेक्स होगा वो एच कामा के के ऊपर होगा, और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे वर्टिकल ELLIPSE, सॉरी हॉरिजॉन्टल या vertical ellipse, horizontal ellipse most probably, जिसका जो सेंटर होगा वो एच कामा के के ऊपर होगा। और ये भी याद रख लें कि जो पैराबोला होता है उसमें कोई सेंटर वगैरह होता नहीं है, सेंटर होता है सर्किल ELLIPSE हाइपरबोला में, पैराबोला में वर्टेक्स होते हैं, इनमें भी वर्टेक्स होते हैं बट दो दो होते हैं, वर्टाइसेस कहलाते हैं जो होते हैं, वर्टेक्स और कोवर्टेक्स भी होते हैं। सारा क्या सीन था समझ लिया। अगेन मैं थोड़ा ग्राफ को देख लूँ, शायद कुछ नज़र आ जाए अगर कुछ रहता है तो। अ, मुझे नहीं लगता कोई चीज़ रही है, अगर रही भी होगी तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस कर लेंगे। That's all for today, for up to this lecture. Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।